Hello everyone, welcome to my YouTube channel AkhilPriya classes. This is Priyanka Akhilesh Dikshit और आज हम करने जा रहे हैं क्लास नाइन्थ के चैप्टर ग्रेविटेशन का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक free fall और उसकी मैथमेटिकल इंटरप्रिटेशन को भी हम इसी वीडियो में देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे पहले टॉपिक यानी कि free fall से। तो free fall होता क्या है? जब किसी भी पर्टिकुलर हाइट से हमारा कोई भी ऑब्जेक्ट जो है फॉल होता है अर्थ की तरफ, तो हम उस ऑब्जेक्ट को कंसीडर करते हैं कि वो free fall के अंडर जो है वो ऑब्जेक्ट अर्थ की तरफ गिर रहा है और उस पर जो एक्ट करता है फोर्स वो होता है फोर्स ऑफ ग्रेविटेशनल, यानी कि ये फोर्स कौन एक्ट कर रहा है, ये फोर्स एक्ट करती है हमारी अर्थ। तो हम ये कह सकते हैं कि जब कोई भी ऑब्जेक्ट free fall में गिर रहा है तो उस पर हमारी अर्थ जो है फोर्स ऑफ ग्रेविटी जो है उस पर एक्ट कर रहा है और ऑब्जेक्ट जो है डाउनवर्ड डायरेक्शन में अर्थ की तरफ गिर जाता है। तो ये थी हमारी कि free fall होता क्या है एक बहुत ही लेमन लैंग्वेज में। तो चलिए अब हम इसको टेक्निकल टर्म्स में देख लेते हैं, इसकी डेफिनेशन क्या होता है। A free falling body is a body when it falls from a particular height only under the action of gravitational force of attraction provided by the earth. जो मैंने अभी आपसे बोला, बताया मैंने आपको, वही इस डेफिनेशन में भी लिखा है कि कोई भी फ्री फॉलिंग ऑब्जेक्ट को हम तभी free fall में कहते हैं जब वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फोर्स के अंडर फॉल करती है। ओके, आप इस डेफिनेशन को ऐसे लिख सकते हैं, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। Whenever an object fall towards the earth under the force of gravitational alone, यानी कि ग्रेविटेशनल फोर्स के अलावा उस ऑब्जेक्ट कर, उस ऑब्जेक्ट पर कोई भी अदर फोर्स जो है वो नहीं लगेगी। इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा, जब कोई भी ऑब्जेक्ट जो है free fall में अर्थ की तरफ डाउनवर्ड डायरेक्शन में आती है तो सिर्फ उस पर जो फोर्स एक्ट कर रहा है वो सिर्फ और सिर्फ gravitational force of the earth होता है, उसके अलावा उस पर कोई भी अदर फोर्स जो है वो एक्ट नहीं करेगा। सो, हमारी डेफिनेशन में यही लिखा है कि जब कोई ऑब्जेक्ट जो है फॉल करती है अर्थ के सरफेस पे तो ग्रेविटेशनल फोर्स ही उस पर लगता है जो कि अर्थ प्रोवाइड करती है और ऑब्जेक्ट जो है उसे हम कहते हैं free fall. आप आपको जो अच्छी लगे इन दो डेफिनेशंस में से आप एग्जाम्स में लिख सकते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब अगर ऑब्जेक्ट जो है free fall कंडीशन में अर्थ के सरफेस पे आकर गिरती है तो हम सबके माइंड में एक क्वेश्चन अराइज होता है कि उसकी वेलोसिटी कैसी होगी, इंक्रीज होगी, डिक्रीज होगी, कांस्टेंट होगी, उसकी वेलोसिटी पे क्या इफेक्ट होगा। तो ये हम सबको पता है कि वेलोसिटी जो है वो दो फैक्टर्स पे डिपेंड करती है। वेलोसिटी का जो डिपेंडेंस है वो दो फैक्टर्स पे है, यानी कि चेंज इन डायरेक्शन या फिर चेंज इन मैग्नीट्यूड। अब चेंज इन डायरेक्शन तो नहीं होता क्योंकि वो सेम डायरेक्शन में क्या है, अर्थ की तरफ फॉल हो रही है, तो यानी कि चेंज इन मैग्नीट्यूड अगर होता है तो वेलोसिटी जो है वो भी चेंज होगी। तो आइए इसको कंसिडर कर लेते हैं चेंज इन मैग्नीट्यूड को।
अगर मान लीजिए कि किसी एक सेकंड पर ऑब्जेक्ट जो था, एक सेकंड टाइम पर अगर हम उसको कैलकुलेट करें तो वन सेकंड में उस ऑब्जेक्ट ने सपोज कर लीजिए फोर मीटर डिस्टेंस जो है 9.8 मीटर पर सेकंड की स्क्वायर स्पीड से जो है उसको ट्रैवल किया। फिर अगर हम उसको देखें टू सेकंड पर उसको नोट करें कि टू सेकंड पर जब ऑब्जेक्ट आ गया तो उसने क्या है, पहले वन सेकंड से भी ज़्यादा जो है डिस्टेंस जो है उसको ट्रैवल किया। Suppose it travels the distance of eighteen metre at the speed of 19.6 metre per second square. Okay, अब ऐसे ही हम थ्री सेकंड पर जब हम नोट करेंगे तो थ्री सेकंड पर डिस्टेंस जो है वो और भी ज़्यादा हो जाएगा, जहाँ से हमने स्टार्ट किया था वो और भी ज़्यादा हो जाएगा। अब उसने जो डिस्टेंस है वो और ज़्यादा ट्रेवल कर लिया, suppose forty metre at the speed of two twenty nine point two metre per second square. तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि जो टाइम चेंज के साथ में जो डिस्टेंस चेंज हो रहा है और जो मैग्नीट्यूड है वेलोसिटी का वो भी चेंज हो रहा है। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि वेलोसिटी जो है वो कॉन्टिन्यूसली जब अगर कोई भी बॉडी जो है free fall में हम ऊपर से या किसी पर्टिकुलर हाइट से उसको ड्रॉप करते हैं तो चेंज इन वेलोसिटी होता है। तो जैसे कि अभी हमने देखा कि चेंज इन मैग्नीट्यूड जो है वो हो रहा है और चेंज इन मैग्नीट्यूड होने की वजह से कॉन्टिन्यूस चेंज इन वेलोसिटी जो है वो हो रहा है। तो चेंज इन वेलोसिटी को हम साइंस में क्या बोलते हैं, acceleration. ओके, तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि कॉन्टिन्यूसली जो है फ्री फॉलिंग बॉडी में चेंज इन वेलोसिटी की वजह से क्या प्रोड्यूस हो रहा है, acceleration. अब ये acceleration जो है ये प्रोड्यूस हो रहा है under the influence of gravitational force provided by the earth. तो इस वजह से जो acceleration है हम उसको नॉर्मल acceleration ना कह के उसको हम कहते हैं acceleration due to gravity. Okay, क्योंकि ये जो ग्रेविटेशनल फोर्स है ये अर्थ प्रोवाइड कर रही है और ये चेंज इन वेलोसिटी की वजह से हमारे पास जो चेंज इन acceleration आ रहा है वो gravity की वजह से आ रहा है। That is why हम इसको बोलेंगे acceleration due to gravity. Acceleration due to gravity को हम स्मॉल g से डिनोट करते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है कि स्मॉल g से हम इसकी डिनोशन करते हैं। ओके, और इसकी जो यूनिट है यानी कि इसकी जो एसआई यूनिट है स्मॉल g यानी कि हमारा जो acceleration due to gravity है वो है acceleration की ही, यानी कि metre per second square. Okay, तो अब इसकी मैथमेटिकल इंटरप्रिटेशन को देखने से पहले यानी कि g की वैल्यू फाइंड आउट करने से पहले मैं आप लोगों के साथ में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा फैक्ट्स उसे शेयर करना चाहती हूँ।
सो, हमारे पास एक साइंटिस्ट थे अरिस्टोटल, जिन्होंने क्या एक, एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया। उन्होंने क्या किया, एक अपने हैंड से सेम हाइट पे खड़े होकर उन्होंने एक फैदर जो है उसको अपने हाथ से ड्रॉप किया और दूसरे हैंड से उन्होंने ड्रॉप किया एक कॉइन। ओके, तो उन्होंने क्या देखा कि कॉइन जो है वो अर्थ की सरफेस पे एज कंपेयर टू फैदर जो है वो जल्दी ड्रॉप हो जाता है। ठीक है, तो एरिस्टोटल ने कहा कि जो भी ऑब्जेक्ट जिनका हैवियर मास होगा वो अर्थ की सरफेस पर ज़्यादा जल्दी जो है वो पहुँच जाएँगे as compare to lighter one. तो ये सब कंसेप्ट जो है हम सबने जो है एट that time सबने इसको मंजूरी दी। ओके, ये कंसेप्ट जो है। फिर एक हमारे साइंटिस्ट आए गैलीलियो। गैलीलियो आए, उन्होंने क्या किया, लीनिंग टॉवर ऑफ पीसा से उन्होंने भी एक एक्सपेरिमेंट जो है उसको किया। और अब तक हम लोग जो एरिस्टोटल के एक्सपेरिमेंट पे बिलीव कर रहे थे वो गैलीलियो ने हमें बता दिया कि वो that was a wrong concept. Okay, तो उन्होंने क्या किया, लीनिंग टॉवर ऑफ पीसा पे चढ़कर उन्होंने अपने एक हैंड में दो और दोनों हैंड में उन्होंने क्या किया, स्टोन लिया। स्टोन का मासेस भले ही डिफरेंट था लेकिन उन्होंने सेम टाइम पर दोनों को ड्रॉप किया। जैसे ही वो ड्रॉप करते हैं तो उन्होंने देखा कि सेम टाइम पर जो है ये स्टोन जो है अर्थ की सरफेस पे पहुँचते हैं। तो उन्होंने एक ये चीज़ बताई कि जो acceleration होता है या हम अगर किसी भी ऑब्जेक्ट को अर्थ की तरफ ड्रॉप करते हैं तो वो free fall जो होता है वो इंडिपेंडेंट होता है ऑब्जेक्ट्स के मासेस पे। तो ये कंसेप्ट थे जो हमारे साइंटिस्ट ने दिया। और एरिस्टोटल ने बोला कि acceleration of heavier object is greater as compare to lighter object. ठीक है, जिसको हमारे गैलीलियो जब साइंटिस्ट आए उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, उन्होंने बताया कि नहीं, ये कंसेप्ट जो है ये रॉन्ग है। एक्चुअली क्या होता है, acceleration of the objects are independent of the masses if they are falling under the influence of gravity of earth. उन्होंने बताया कि acceleration या हम कोई भी ऑब्जेक्ट जब ज़मीन पर गिराते हैं तो वो मासेस पे डिपेंड नहीं करती है, वो अगर इन ग्रेविटी ऑफ अर्थ पे, उस पे एक्ट कर रहा हो। ओके, सो अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं mathematical interpretation of acceleration due to gravity. Okay, तो from second law of force we know that F is equal to M A. हमें मालूम है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट acceleration जो है उसे प्रोड्यूस करती है जिसका मास एम है और उस पर लगने वाला फोर्स एफ है, तो हम उस कैपिटल एफ फोर्स को कह सकते हैं कि that will be directly proportional to the mass of the object and acceleration of the object. ठीक है, तो हमें पता है कि F is equal to M A होता है। तो इसी तरह हम सिमिलरली ये कह सकते हैं कि अगर किसी भी बॉडी में अगर acceleration प्रोड्यूस हो रहा है तो हम उसे F is equal to M A की टर्म्स में लिख सकते हैं। इसी वजह से, क्योंकि अगर कोई भी ऑब्जेक्ट free fall के अंडर हम उसे कंसीडर कर रहे हैं तो उस पर भी क्या हमने अभी अभी पढ़ा कि acceleration due to gravity जो है वो हो रही है। लेकिन वहाँ पर क्या है, acceleration जो नॉर्मल नहीं है उसको हम ड्यू टू gravity बोलते हैं, इसलिए हम F is equal to M A की जगह क्या लिख सकते हैं, F is equal to M g, ठीक है। तो हम ये लिख सकते हैं। तो ये मान लीजिए कि हमारे पास सेकेंड इक्वेशन है। So from universal law of gravitation हमने फाइंड आउट किया था कि कैपिटल एफ जो है उसकी वैल्यू होती है equal to capital G into capital M multiply by small m divided by d square, where d is the distance between the two objects. Okay, लेकिन ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो क्या होगा, इक्वल होगा। सो, हम टू एंड थ्री जो है ये दोनों क्या होंगे, आपस में इक्वेशन इक्वल होंगी। तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, so from, uh, equating second and third equation we can write M g is equal to g into M into small m divided by d square. अब यहाँ पर स्मॉल एम जो है वो सेम होगा तो यहाँ से ये कट जाएगा। तो g की टर्म्स में हम निकाल सकते हैं कि, कि small g is equal to capital G capital M cross M upon, sorry M हट गया है, upon d square. Okay, so from equation we have g is equal to acceleration due to gravity, capital G universal constant है, कैपिटल M जो है मास ऑफ द अर्थ है एंड स्मॉल d जो है distance between the object and the earth है। लेट सपोज कि हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो अर्थ के सरफेस पे है या अर्थ के सरफेस के किस बिल्कुल नियर है, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, जो हम उसके डिस्टेंस है उस डिस्टेंस d को हम लिख सकते हैं कि वो इक्वल टू आर है, यानी कि इक्वल टू आर हो गया radius of the earth. So we can write that. So हमारे पास ये एक स्पेशल केस आ गया जिसमें हम जब हमारा ऑब्जेक्ट जो है ऑन या near the surface of earth है तो हम उसको डी स्क्वायर की जगह हम कैपिटल आर स्क्वायर लिख सकते हैं। सो यहाँ से हमारा स्मॉल एम जो है वो कट जाएगा, तो हमारा acceleration ड्यू टू gravity की वैल्यू आ जाएगी capital G into M, capital M mass of the earth divided by the radius of the earth. So हमें अब एक चीज़ नोट करनी है कि जो हमारा अर्थ है वो परफेक्ट स्फीयर नहीं है, हम सबको पता है, ठीक है। तो जो रेडियस है पोल्स का वो ज़्यादा होता है as compare to equator. So we can say that कि जो वैल्यू है जी की वो ग्रेटर होगी at poles rather than equator, क्योंकि हम पोल्स पे क्या है, अर्थ की सरफेस को क्या समझ सपोज करते हैं कि वो फ्लैट है। तो अगर ऑब्जेक्ट नियर और ऑन होगी पोल्स और इक्वेटर पे तो हम जी की वैल्यू अकॉर्डिंग टू दैट इसके ही लेंगे। और अगर नॉर्मल है, जैसे कि बहुत ज़्यादा फार है, तो हम ये जो हमने पीछे अभी डिस्कस किया g is equal to capital G upon M upon D square, इसको लेंगे। ओके, सो ये था हमारा mathematical interpretation of acceleration due to gravity. I think ये आप लोगों को क्लियर हो गया होगा।
सो, अगर हम फाइंड आउट करना चाहें कि वैल्यू क्या होती है g की तो हमारे पास क्या है g की value capital G multiply by capital M divided by R square. So M is the mass of the object and R is the radius of the earth, mass of the earth sorry. So g की वैल्यू हमें पता है six point seven into ten to the power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर और mass of the earth we know that six into ten to the power twenty four K G. और हमें आर डिस्टेंस पता है, रेडियस पता है हमारे अर्थ का, यानी six point four into ten to the power six metre का होल स्क्वायर, बिकॉज यहाँ आर स्क्वायर है। सो जब हम इसको फाइंड आउट करेंगे, इसको कैलकुलेट करेंगे, तो हमारे पास जो g की वैल्यू है वो निकल कर आएगी nine point eight metre per second square. So ये आपको ध्यान रखना है। सो आई थिंक ये आप लोगों को क्लियर हो गया कि हमारी जो g की वैल्यू है वो ये होती है और ये acceleration ड्यू टू gravity है जिसको हम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर पे मेजर करते हैं। तो आइए एक नज़र में हम समराइज़ कर लेते हैं कि हमने आज इस वीडियो में क्या-क्या पढ़ा। हमने पढ़ा कि free fall क्या होता है। कोई भी ऑब्जेक्ट है जब वो किसी भी पर्टिकुलर हाइट से, अ, अ, अर्थ पे गिरती है तो वो under the influence of gravity of the earth जो है उसमें गिरती है और उसका जो वेलोसिटी है वो डिपेंड करता है मैग्नीट्यूड में, क्योंकि मैग्नीट्यूड जो है कॉन्टीन्यूसली चेंज होता है, डायरेक्शन सेम रहता है, मैग्नीट्यूड चेंज होता है। इस वजह से क्या है ऑब्जेक्ट में जो है acceleration हमें चेंज देखने को मिलता है। उस acceleration को हम acceleration ड्यू टू gravity कहते हैं, क्योंकि वो स्पेशल केस है, क्योंकि ड्यू टू ग्रेविटेशन हो, होता है। इसकी डेफिनेशंस को हमने किया था। उसके साथ ही हमने देखा था कि, अ, जो, अ, इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं एरिस्टोटल और गैलीलियो के, उसको हमने पढ़ा था, जिसको बताया कैसे एल-, गैलीलियो ने एरिस्टोटल के जो कंसेप्ट थे उसको रॉन्ग बताकर उन्होंने बताया कि acceleration जो किसी भी free falling ऑब्जेक्ट की होती है तो वो इंडिपेंडेंट ऑफ दी मासेस होती है। उसके बाद हमने करा कि इंटरप्रिटेशन जो है मैथमेटिकल इंटरप्रिटेशन किया हमने acceleration ड्यू टू gravity, जिसमें हम स्टेप बाय स्टेप जो है चलते गए और हमने कंसीडर किए स्पेशल केस जहाँ पर अगर ऑब्जेक्ट जो है ऑन दी सरफेस जो है अर्थ के रखी होगी तो वहाँ पर हमने डी की जगह हमने कैपिटल आर लिया, यानी कि रेडियस ऑफ द अर्थ लिया। और हमने ये भी देखा कि कैसे हमें इक्वेटर और पोल्स पे g की वैल्यू को कंसीडर करना है। उसके साथ ही हमने g की वैल्यू को भी कैलकुलेट किया। सो आई थिंक यह वीडियो आपको समझ आई होगी, आपको अच्छी लगी होगी। प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching this video.